नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हो? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आपके लिए बहुत बड़ा खुशखबरी निकल के आ रहा है। Railway Coach Factory Kapurthala में अलग अलग पदों के लिए दोस्तों नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। संपूर्ण डिटेल्स हम बताएंगे। ये दोस्तों अप्रेंटिसशिप के लिए निकला हुआ वैकेंसी है। कौन कौन फॉर्म को भर सकता है, age, salary, syllabus, selection process, A to Z सरल भाषा में जानकारी, सैलरी कितना मिलेगा, काम क्या करना पड़ता है, जॉब प्रोफाइल आपको बताएंगे। और दोस्तों सबसे बड़ा चीज, अगर आप ये कर लेते हो ना तो 20% आरक्षण होता है रेलवे ग्रुप डी के वैकेंसी में। दूसरे का एग्जांपल समझिएगा, 70 पर कट ऑफ जाता है ना रेलवे ग्रुप डी का, तो आपका 50 पर जाएगा। कैसे जाएगा सारा कुछ आपको बताएंगे। सीधे भर्ती है, इसमें एग्जाम भी नहीं है, तो संपूर्ण डिटेल्स हम आपको बताते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया Railway Coach Factory में निकल के निकल, निकला हुआ है। टोटल 550 पोस्ट पर वैकेंसी है, ठीक है, 550 पोस्ट पर वैकेंसी है। अप्लाई डेट दोस्तों ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है 3 तारीख से ही। लास्ट डेट की बात करें ना तो 4 मार्च तक आपको फॉर्म भरा जाएगा। कब तक? 4 मार्च तक फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है। अलग अलग इसमें ट्रेड में दोस्तों वैकेंसी है। सबसे पहले अगर बात करें फीटर वाले बच्चे, 215 पोस्ट पर वैकेंसी है, 215 पोस्ट। अब आप लोग बोलिएगा फीटर क्या होता है, जो बच्चे आईटीआई किए हों उनको जानकारी होगा, ठीक है, क्योंकि इसमें क्वालिफिकेशन जो है ना दोस्तों, क्वालिफिकेशन आईटीआई करने वाले बच्चों के लिए है। तो जो बच्चे आईटीआई किए हुए हैं उनके लिए तो भैया सुनहरा मौका है और बहुत कम कंपटीशन होता है, सभी का सिलेक्शन होगा, हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो फीटर का 215 पोस्ट हो गया। इलेक्ट्रीशियन का 75 पोस्ट पे दोस्तों वैकेंसी है। इलेक्ट्रीशियन से बहुत सारे बच्चे करते हैं आईटीआई, ठीक है। वेल्डर दोस्तों, ठीक है, आपका जी एन ई का 230 पोस्ट पर वैकेंसी है। एसी रिफ्रिजरेटर और मैकेनिक का दोस्तों आपका 15 पोस्ट हो गया, बाकी आपका मैकेनिक का 5 पोस्ट है। यहाँ पर देखिए पेंटर की बात करें ना तो जनरल का 5 पोस्ट हो गया और कारपेंटर का 5। सबसे ज़्यादा फीटर, इलेक्ट्रीशियन, वेल्डर, यही सब पोस्ट पर दोस्तों वैकेंसी है, ठीक है। जनरल ओबीसी का 100 रुपये फी लगेगा। बाकी आप एससी कैंडिडेट हैं या एसटी कैंडिडेट हैं तो आपको फी जो देना होगा ना 0 रुपये, तो 0 रुपये लगेगा। और आप लोग अक्सर सब हमसे पूछते हो ना कि सर आप इतना जल्दी वैकेंसी का अपडेट कहाँ से देते हो, कैसे आपको पता चलता है कि वैकेंसी आई हुई है इतना जल्दी। तो इसके लिए मैं आपको वेबसाइट सजेस्ट करता हूँ। उस वेबसाइट का नाम है दोस्तों, सिंपली आपको गूगल पर जाना है, सर्च करना है सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम। जो पहला वेबसाइट आएगा ना, यहाँ से दोस्तों इस वैकेंसी का भी अपडेट देख सकते हो, या यानी लेटेस्ट कौन सी वैकेंसी आई हुई है उसका अपडेट मिल जाएगा। यहाँ पर लेटेस्ट एडमिट कार्ड किसका निकला हुआ है वो आपको पता चल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों किसका आंसर की जारी किया गया है, किसका रिजल्ट जारी किया गया है, यानी संपूर्ण सरकारी जॉब से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम आपको गूगल पर सर्च करना है, सारा इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा फटाफट, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पे एज लिमिट की बात करें ना तो एज जो काउंट होगा ना 31 मार्च 2023 से आपका एज काउंट किया जाएगा, ठीक है। कब से? 31 मार्च 2023 से आपका एज काउंट किया जाएगा। देखिए एज 15 साल मिनिमम और मैक्सिमम 24 साल जनरल वालों का, ओबीसी का 3 साल का छूट है, यानी 24 3 जोड़िएगा तो 27 साल तक, ठीक है।
बाकी दोस्तों एस सी एस टी को पाँच साल यानी उनतीस साल तक एस सी और एस टी वाले कैंडिडेट भर सकते हैं, ठीक है। Male female both candidate apply कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन देखिए दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया दसवीं पास पर साथ में दोस्तों दसवीं में पचास परसेंट मार्क्स आपका होना चाहिए। अब पचास परसेंट से कम है ओवरऑल अगर बात करें सभी सब्जेक्ट मिला के तो नहीं भर सकते, पचास या पचास परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए। साथ में दोस्तों आईटीआई आपके पास रिलेटेड ट्रेड में सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आपने आईटीआई किया है, fitter, electrician, welder, AC mechanic हो गया, पेंटर या कारपेंटर, तो आप लोग भर सकते हो। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस जो है ना वो ध्यान समझिएगा। जो सिलेक्शन प्रोसेस है लिखा है नो एग्जाम सीधे भर्ती, ये जो दोस्तों लिखा है ना इसको डिटेल्स में मैं समझाता हूँ। सबसे पहले दोस्तों ठीक है, नो एग्जाम सीधे भर्ती का मतलब इसमें एग्जाम नहीं है, आपका परसेंटेज पर सिलेक्शन है। जैसे ग्रामीण डाक सेवक जीडीएस का वैकेंसी है ना, समझ लो ऐसे ही वैसे ही दसवीं में दोस्तों यहाँ पर टेंथ का आपका मार्क्स देखा जाएगा प्लस दोस्तों, ठीक है, टेंथ प्लस आईटीआई, आईटीआई, ठीक है, इसका मार्क्स देखा जाएगा। सपोज कीजिएगा अगर मान चलो दसवीं में दोस्तों आपका अस्सी परसेंट मार्क्स है, अस्सी परसेंट दसवीं में मार्क्स है, ठीक है, और आईटीआई में मान चलो दोस्तों आपका सत्तर परसेंट मार्क्स है, ठीक है, सत्तर परसेंट, दोनों को जोड़ दीजिए कितना होता है, एक सौ पचास हो गया। एक सौ पचास इसको दो से डिवाइड कर दीजिए यानी सेवेंटी फाइव परसेंट आपका मान हो गया परसेंटेज। अब देखिए टेंथ और आईटीआई जोड़ने के बाद अगर आपका परसेंटेज दोस्तों सत्तर प्लस आपका परसेंटेज आता है, सभी को अप्लाई करना है, क्योंकि इसमें बहुत कम बच्चा अप्लाई करता है और आईटीआई भी मांग रहा है। आईटीआई मांग रहा है दोस्तों, तो यानी कितने के पास आईटीआई की डिग्री होगा, बहुत कम लोगों के पास होगा, तो आपको जरूर अप्लाई करना चाहिए। साठ परसेंट अगर आता है तब भी अप्लाई कर दीजिएगा आप लोग। ये दोस्तों आपका परसेंटेज का क्राइटेरिया बता दिया, दसवीं का और आईटीआई का मार्क्स जोड़ के दो से डिवाइड कर दिया जाएगा और जितना परसेंटेज निकलता है उसके आधार पर सिलेक्शन होगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों ट्रेनिंग जो होता है ना, ये दोस्तों एक से लेके, ठीक है, ट्रेनिंग जो होगा ना एक से लेके दो साल का दोस्तों आपका मान के चलिए समय में होता है, ज़्यादातर एक साल या दो साल का, ठीक है। सैलरी इसमें आपको मिलेगा जो ना दस हजार से लेकर बारह हजार के बीच में ही सैलरी मिलता है। अब आप लोग बोलिएगा इतना सर कम में कैसे गुजारा होगा। देखो दोस्तों आपको मैं अभी स्पष्ट कर दूं, इतना सैलरी कम मिलता है क्योंकि ये दोस्तों डिग्री वाला एक तरह का सर्टिफिकेट कोर्स है, ना कि परमानेंट जॉब। हाँ फायदा ये है ना, देखिए अप्रेंटिसशिप करने के फायदे हैं। रेलवे, यहाँ पर मैं आपको स्पष्ट रूप से बता देता हूँ, रेलवे, ठीक है, ग्रुप डी, इसमें दोस्तों आपका 20% रिजर्वेशन होता है, 20% रेलवे ग्रुप डी के वैकेंसी में, ठीक है। अगर मान के चलो रेलवे ग्रुप डी का वैकेंसी निकला है, आगे आने वाले समय में निकलेगा, यानी मान के चलो, मान के चलो निकलता है, दूसरे बच्चे का कटअप मान के चलो सत्तर परसेंट जो बच्चा लाया है, सौ में से मान के चलो सत्तर नंबर पर रिजल्ट हुआ, आपने भर दिया चेन्नई जोन, सपोज कीजिए चेन्नई जोन का हम बता रहे हैं, एग्जाम्पल समझिएगा, एक बच्चा का आया सत्तर परसेंट, ठीक है, और दोस्तों आप, आप, आप मान के चलिए अप्रेंटिस किए हुए आपका पचास पे ही सिलेक्शन है, चालीस पे भी हो जाएगा।
जो पिछला वैकेंसी है ना एक लाख चार हज़ार, उसमें दोस्तों पैंतीस परसेंट वालों का भी सिलेक्शन हो गया, पैंतीस नंबर लाने वालों का। आई देखिए इसमें क्या बचा हुआ किया था, अप्रेंटिस किया हुआ था, इस कारण हुआ। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। एक सपोज कीजिए, एक और एग्जाम्पल समझिएगा, फटाफट समझाता हूँ आपको। ठीक, देखिए मान लीजिए रेलवे में कोई वैकेंसी निकला हुआ है, ठीक है, पचास हज़ार मान के चलो रेलवे ग्रुप डी का वैकेंसी, ग्रुप डी का ही स्पेशल बताता हूँ क्योंकि ग्रुप डी में ही आरक्षण होता है, ठीक है। रेलवे में ग्रुप डी में पचास हज़ार वैकेंसी निकला हुआ है, ठीक है, पचास हज़ार दोस्तों आपका वैकेंसी निकला हुआ है, उसमें से फायदा यह होता है बीस परसेंट सीट आपके लिए रिजर्व होगा। बीस परसेंट यानी दस हज़ार जो सीट है ना, दस हज़ार के एक मतलब हज़ार होता है, दस परसेंट आपके लिए, बाकी के लिए दोस्तों चालीस हज़ार सीट है। अब चालीस हज़ार में बच्चा कितना भरेगा, ये भरेगा दोस्तों पचास लाख से ज़्यादा। एक एग्जाम्पल पर समझिएगा, पचास लाख से ज़्यादा ही भरेगा। बाकी जो दस हज़ार सीट है इसमें कितना भरेगा, हज़ार में तादाद रहता है, ज़्यादा से ज़्यादा भरेगा तो दोस्तों सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार, या ज़्यादा से ज़्यादा एक लाख ही मान के चलते एक लाख भरेगा। अब देखिए पचास लाख में दोस्तों बच्चा है, चालीस हज़ार सीट है, और दस हज़ार सीट में दोस्तों एक लाख ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा है, तो कंपटीशन तो यही कम हो गया ना। इसलिए कह रहा हूँ ग्रुप डी में अगर आरक्षण बीस परसेंट है तो कटअप जाहिर सी बात है कम जाएगा क्योंकि बच्चा कम है। यही सबसे बड़ा फायदा है। एक साल करिए कीजिए, अब जॉब प्रोफाइल समझ लीजिए, ज़्यादा काम नहीं होता आपका। ट्रेनिंग स्किल इंडिया कार्यक्रम चल रहा है भारत सरकार का, ठीक है, कि भैया सभी के पास स्किल हो जाए, उसी कार्यक्रम के तहत समझ लीजिए ये दोस्तों एक चीज़ है, ये ध्यान रखिएगा। Railway Coach Factory में आपका काम सिखाया जाएगा, जैसे ही फीटर का काम, इलेक्ट्रीशियन का काम क्या है भैया, इलेक्ट्रीशियन का काम है बल्ब, पंखा, बिजली, इससे जुड़ा हुआ काम है, तो वो ट्रेनिंग दी। अरे आईटीआई किया है तो आपको जानकारी तो होगा ना। और बहुत सारा क्या होता है ना, आईटीआई तो ऐसे सर्टिफिकेट पैसा पे भी मिल जाता है भैया, दो साल कैसे भी करके एग्जाम में डायरेक्ट गए, इधर उधर जुगाड़ लगा के हो जाता है। लेकिन इसमें काम सिखाएगा, स्किल आ जाएगा, हुनर तो प्राइवेट हाथ जॉब ना, प्राइवेट जॉब हाथों हाथ मिल जाएगा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। हाँ, अब काम इसमें होता है आपके ट्रेड के अकॉर्डिंग आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा, ज़्यादा काम नहीं है, रहने का खाने का खुद से व्यवस्था करना होता है। दस से बारह हज़ार ही सैलरी मिलता है, एक से दो साल का ट्रेनिंग होता है, उसके बाद सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा। स्किल इंडिया कार्यक्रम तो भारत सरकार का, प्राइवेट में दिखाएगा ना हाथों हाथ जॉब मिल जाएगा। और रेलवे ग्रुप डी का इंतजार कीजिएगा, जब वैकेंसी आ गया ग्रुप डी का, वैसे भी दोस्तों वैकेंसी का चर्चा है कि भैया आने की संभावना है, जब भी आ गया बाई चांस एक साल दो साल बाद जब भी वैकेंसी आता है, क्योंकि एक साल तो लग जाएगा आपको करने में, ठीक है, तो बीस परसेंट सीट आपके लिए रिजर्व रहेगा, समझ लो दोस्तों, यही एक फायदा है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो यही काम भी हमने बता दिया। जैसे आप मान के चलो दोस्तों कारपेंटर का काम क्या है, मतलब जो आपका ट्रेड है उसी से बताने की कोई जरूरत नहीं। वेल्डर का काम क्या है, वेल्डर का वेल्डिंग करने का काम है, भैया कुछ टूट गया वेल्डिंग करके जोड़ दो, यही सब तो काम है, यही सब सिखाया जाएगा। और कहाँ सिखाया जाएगा, Railway Coach Factory Kapurthala में, ठीक है, ये ध्यान रखिए, कपूरथला पंजाब। अक्सर सवाल भी क्वेश्चन जीके का पूछते हैं, पूछता है ना, Railway Coach Factory Kapurthala कहाँ है, कहाँ स्थित है? तो ये इसका आंसर होता है कपूरथला में, railway coach factory, ठीक है, कहाँ स्थित है? तो कपूरथला। आंसर हम लोग मारते हैं ना, जो पढ़ते हैं बच्चों उनको तो पता होगा, ये क्वेश्चन भी पूछते हैं एग्जाम में, और कपूरथला पंजाब में। यही दोस्तों आपको बताना था। चलिए दोस्तों कोई सवाल पूछना हो, कोई डाउट हो, Apply link video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहां से भी कर सकते हो आप लोग अप्लाई। कोई डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा, कोई भी लेटेस्ट वैकेंसी है सारा अपडेट आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।